वेलकम टू ओनलाइन अस्टड़ी क्लासिस आज हम आपके साथ विश्व में पर्थम का पार्ट टू डिसकस करने जा रहे हैं पार्ट वन मैंने अल्रेडी डिसकस किया हुआ चैनल पर वो वीडियो आपको अबलेबल है आप लोग जाकर देख सकते हैं विश्व में पर्थम से निश्चित रूप से ससी के एक्जामनेशन में एक या दो कोशन डाता है और आपको जो है कभी-कभी तो ऐसा होता है कि जैसे 15 दिन तक अगर एक्जामनेशन चल रहा है तो लगातार जो है कि हर एक दिन किसी ना किसी सेट में जरूर विश्व में पर पूछता है अगर अभी से आप इसको तयार करते हैं तो सोचिए आपको धीरे धीरे टॉपिक पे आप मतलब पकर बनाते हुए आगे बर रहे हैं तो ठीक है स्टार्ट करते हैं पागा कुश्चन है कि इंगलेंड की पर्थम महिला परधान मंत्री कोन थी इंगलेंड की मुसलीम देश की पर्थम महिला परधान मंत्री कोन थी किसी भी मुसलीम देश का जिसने की इसलाम को अपना धर्म कबूल किया है तो राष्ट्य धर्म कबूल किया है तो ऐसे किसी भी मुस्लिम देश की पर्थम महिला परदान मंत्री कौन थी यह है बेनजीर भुट्टो बेनजीर भुट्टो जो है किसी मुस्लिम देश की पर्थम महिला परदान मंत्री है मतलब अगर ये देखें, मुस्लिम देश में पर्थम महिला पर्धान मंत्री बेने जुरू उट्टो थी, लेकिन किसी देश की पर्थम महिला पर्धान मंत्री कोन थी, ये आपको पूचा जाएगा, यहाँ कोई मुस्लिम देश नहीं लिखा हुआ है, ओभर ओल वर्ल्ड की बात किया जा रहा है कि पूरा वर्ल्ड में किसी देश की पर्थम महिला पर्धान मंत्री कोन थी, ये था, एस भंडार नाई के, एस भंडार नाई के, ये है सिरलंका के, इस तरह का कोईशन बहुत आता, एक्जामनेशन में आपको कर रहे हैं, आप इसको अच्छे से प्रि प्रिमाहिला, ये है बेलेंटीना तेरेशकोवा, ये जो है रूस की आपको बताए थे, कि जो रूस है वो टेकनलोजी में काफी एडवांस है, बहुत अच्छा टेकनलोजी है रूस का, अंत्रिक्ष में भेजने वाला, जो है मतलब कह सकते हैं कि पहला देश जो है वो रू इसका डिफ्रेंस जो है पार्ट वन लेक्चर में आपको समझाए है, कि चंद्रमाह पर जो पहला आदमी गया था वो है नील मारम स्टॉंग, लेकिन अंत्रिक्ष में जो बेजा था, वो रूस के तरफ से गया था, यूरी गागरिन गया था, तो ये आपको अंतर महा पर, एक्जामिनेशन हॉल के अंदर आपको ये करना है, दोनों आप्षन में रहेगा अबलेबल, जल्दी यल्दी में क्या करते हैं बच्चे, टाइम का सेविंग करने में, अंत्रिक्ष वाले को चंद्रमाह वाले के साथ मार देते हैं, या फिर कन्फ्यूजन में पर जाते हैं इसलिए आपको डिफ्रेंस समझना है, देखें यहाँ पर अंत्रिक्ष में जाने वाली पर्थम महिला इसमें जो है वेलेंटीना तेरेशकोवा ये रूश की है, तो आप इसी से अन्वान लगा सकते हैं कि रूश कितना एडवांस टेक्नोलोजी है इसका अंत्रिक्ष के मा ये अबरेश्ट पर ँचहने वाली विश्यू की पर्थम महिला इht जूंको तेवई बृ स्गूंगरी अंत्रिक्ष को ब्रिटेन की पर्थम महिला सभापती doen एक्धम कितना वार? मुझे लगता है कि 10 से ज़्यादा वार SSC के different exam जितने भी conduct कराते हैं उसमें मुझे लगता है 10 से ज़्यादा वार पूछा जा चुका है कि सन्यूक तराष्ट महासवा के पर्थम महिला सभापती कोन थे यह है बिजगा लचमी पंडित चुक्कि यह भारत से हैं इसलिए इनका question बहुत ज्यादा पूछा जाता है भारत पर आक्रमन वाला पर्थम युरोब वासी कों था भारत पर आक्रमन करने वाला पर्थम पहला युरोब वासी था यह है शिकंदर शिकंदर जो है भारत पराकमन करने वाला पर्थम युरोव वासिथा विश्व में किसी देश की पर्थम महिला राश्ट्पती अगर विश्व की बात करें विश्व में किसी देश का पर्थम महिला राष्टपती कोन है यह है मारिया एस्टेला रजावेल अर्जेंटीना की राष्टपती है मारिया एस्टेला रजावेल यह विश्व की किसी देश की पर्थम महिला राष्टपती है अगर भारत की मतलब कह सकते हैं कि भारत की पहली महिला राष्टपती कोन है तो यह है पर्तिभाद देविशिंग पाटिल यह पर्थम जो है भारत की महिला राष्टपती है उसके बाद से जो है कोई बना नहीं है अभी तक एक ही बना है राष्टपती महिला में पर्तिभाद ऐस तरह का QSo ważne आता है और आप लोग छोर कराते हैं इसलिए हम कहा रहे हैं कि इसको अच्छे से किजिए अंचार्टिक ऐसा तो यह याद रखिएं ateur्क्तिका महदीट पर पहुचने वाला पर्तम म केरोलीन, मिकलसन, जल्दी से आपको जल्दी से रेप अप करते हैं, जल्दी से रिवायच कराते हैं, जो अभी पराएं, दस कुश्यन, इंगलेंड की पर्थम महिला परदान मंत्री मारगेट थ्रेचर है, कोन है, इंगलेंड की पर्थम महिला परदान मंत्री मारगेट थ्रे और इब्रेस पर चरने वाला पर चरने वाली पर्थम महिला जो है जुनको तेवई जपान से है ब्रितेन की पहली राणी जेन थी सन्युक तराष्ट महासवा के पर्थम महिला सभापती विज्यालचमी पंडित है संयुक्त राष्ट महासवा के पर्थम महिला सभापती विज्या लच्मी पंडित है भारत पर आकरमन करने वाला पर्थम युरोबासी जो है शिकंदर था विश्व में किसी देश की पर्थम महिला राष्पती मारिया स्टेला रजावेल ये अर्जेंटीना का है और अंटार्टिका महादी पर पहुचने वाली पर्थम महिला जो है केरोलीन मिकल्सन है ठीक है पिर्थवी का मानचित्र बनाने वाला पर्थम बेक्ती पिर्थवी का मानचित्र बनाने वाला पर्थम बेक्ती कौन था यह है अनेकजी मेंडर ने पिर्थवी का मानचीत बनाया था यह पिर्थवी का मानचीत बनाने वाला पहला बैकती का नाम अनेकजी मेंडर है अनेक जी मेंडर विश्व कोश संकलन करने वाला पर्थम बेखती विश्व कोश संकलन करने वाला पर्थम बेखती यह है एस्पे ओसीपस एस्पे ओसीपस यह जो है एथेंस का है विश्व कोश संकलन करने वाला पर्थम बेखती एस्पे ओसीपस यह जो है एथेन्स का है सरवाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चरने वाला पर्थम बेक्ती मतलब सबसे ज्यादा एज में एवरेस्ट पर चरहाई करने वाला चरने वाला पर्थम बेक्ती कोन है यह है रिचर्ड बॉस रिचर्ड बॉस जो है सरवाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चरने वाला पर्थम बेक्ति है फिर है विमल्डन ट्रोफी जितने वाला पहला एश्यन बेक्ति तो ये पहला एश्यन बेक्ति कोन है जिन्होंने की विमल्डन ट्रोफी जिता था ये है और्थर एश और्थर एश जो है पहला बेक्ति है एश्यन बेक्ति जिन्होंने विम पूरा अच्छे से डिसकस किया है कि नॉबल प्राइज कब से स्टार्ट हुआ उसका क्या हिस्ट्री था वहाँ से लेकर पहली बार जो नॉबल प्राइज मिला 1901 इसबी में दिया गया तो किनको किनको मिला 1901 इसबी में फिर उसके बाद जाकर भारत का इत्यास का इसा था नॉबल प्राइज के छेत में फिर 2016 में किसको किसको नॉबल प्राइज मिला और किस-किस छेत में मिला इन स पर आपको दो वीडियो मिलेगा एक पदमे वाट का भी मिलेगा अलग से और एक जो है नोवेल पराईट पर भी मिले उसको देखिए क्योंकि नोवेल पराईट से जितने भी कोश्चन आपको एक्जामनेशन में अभी आएंगे उन सारे तरह के कोश्चन को काफी comprehensive way में cover किया गया है ताकि आपका एक भी question नहीं चूटे examination में ठीक है तो ये साहित के छेत में पर्थम novel प्रुषकार से सम्मानित व्यक्ति जो है पूंधो शली पूंधो शली जो है इनका नाम है साहित के छेत में पर्थम नोबल प्रुषकार से सम्मानित व्यक्ति है कब मिला था पर्थम नोबल प्रुषकार से सम्मानित व्यक्ति है कब मिला था पर्थम नोबल प्रुषकार से सम्मानित व्यक्ति जों हेंडरी दुनांद एबं फेडरिक पासी कौन देता है Nobel Prize, Shanti के छेतर में एक मात्र Shanti का छेतर है जिसमें कि Sweden और Norway दोनों मिलकर देता है Sweden और Norway दोनों मिलकर जो है joint proof से Nobel Prize Committee की तरफ से Shanti के छेतर में Nobel Prize मिलता है और यह جो Nobel Prize है यह Alaska में दिया जाता है यह housing के छेतर वाला Norway की capital है Alaska वहम पर मिलता है और बांकी जितने भी है वो स्वीडेन में मिलता है लसाहित के छेत्र में बहुत की रसाइनी चिकसा अरसास तो यह सब जो छेत्र में मिलता है यह स्वीडेन में मिलता है और सांती के छेत्र में जो है अलास्का में मिलता है नारवे में और आपको बता दें कि जो नॉबेल प् भी में, जो है, economics को बाद में اed किया गया, ठीक है, पो total अब जो है, 6 चेतरों में मिलता है, ये भी question आप से पुछा जाता है, कि total कितने चेतरों में Nobel Prize से सम्मानित किया जाता है, total 6 area में Nobel Prize से सम्मानित किया जाता है, ठीक है, संती के चेतर पर ज़्यादा फोकस रहता है अभी पता है कि 2016 का जो सांती के छेत्र में मिला है वो कोलंबिया के राष्टपती जो है जुआन संतोष को मिला है उन्होंने जो है जो आंत्रिक यूद ग्री यूद चल रहा था कोलंबिया के अंदर बहुत दिन से कह सकते हैं कि 3-4 दसक से 2-3 दसक से कम से कम चल रहा था उस यूद को इन्होंने अपने मतलब का सकते experience के अधार पर उसको खतम किया उसको बंद करवाया तो ये एक बहुत ही बड़ा achievement था और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सांती के छेत्र में उसे नोबेल प्रुसकार से सम्मानित किया गया और भ लगभग ये काफी बहरी करते रहता है हलांकि अभी लगभग 2014 का मतलब बता सकते हैं कि आपको लगभग 14 लाक जो है US डॉलर के लगभग मिला था तो इससे अनुमान लगा सकते हैं कि लगभग एप्रॉक जो आट करोर रुपया की लगभग मिलता है और उसमें गोल्ड मे सम्मानिद व्यक्ति है जियों हेंडी दुनांत एवं फेडरिक पासी भोतिक विज्यान में पर्थम नोबेल पुरुषकार से सम्मानिद व्यक्ति इनको आप लोग अच्छे से जान भी रहोंगे भोतिक विज्यान में जो जिनको पहली बार नोबेल प्रुषकार मिला है ड एक सरे की कोच के लिए डिसकब्री औपẦ एक सरे रसायन बिज्यान में पर्थम नोबल प्रस्कार से सम्मानिद व्यक्ति जे एच वेंट होफ इसको जो रसायन बिज्यान में पर्थम नोबल पृष्कार मिला है फिर अर्थसास्त्र आपको बताए कि यह जो स्टार्टिंग जब नोवेल प्राइज इस्टार्ट हुआ था 1901 में उस टाइम नहीं मतलब अर्थसास्त्र नहीं था केवल पांच ही चेत्र था ठीक है लेकिन बाद में जो है इसको अर्थसास्त को भी इंक्लूड किया गया कब किया उनिस्सो अर्थसाट इस्वी में उनिस्सो अर्थसाट इस्वी से जो है अर्थसास्त के छेत में भी नोवेल प्राइज देने स्टार्ट हो गया और आपको बताते हैं कि अर्थसास्त के छेत में पर्थम नोवल पुर्षकार से सम्मानित वेक्ति कौन थे यह है रेगनर फ बैंक नोट जो है मतलब अपना डेली के यूज में लाने वाला पहला देश जो है ये स्वीडेन है इन्होंने 1661 इस भी में बैंक नोट का यूज में लाना शुरू कर दिया था थैंक यू सो मच फ्रेंड फोर वाचिंग इस वीडियो क्योंकि लेक्चर को अभी यहीं पर खतम कर रहे हैं और अभी बिस में पर्थम लगवग खतम हो गया है जो जो इन्पॉर्टेंट कुश्चन था मैंने सेलेक्ट करके आपके लिए लाया था आपको ये वीडियो कैसा कोमेंट बॉक्स में लिखेगा है और आप लोग शेयर जरूर किजिये इतने हिंदी माध्या मों के बच्रान यह यह लोग आप लोग करते हैं वीडियो के हम आपकी लिए लाते वरी माह signs ए टम लोग कम से कम शेयर जरूर किया कीजए ताकि ज्यादा ज्यादा इस पर